हेलो चिल्डरन वेलकम टू असाई एजुकेशन आज हम करेंगे सीवी असी की साथ में क्लास की हिंदी की किताब बाल महाभारत कता का 34 चैप्टर यदिश्टिर की चिंता और कामना है ये देखते हैं कि इस चैप्टर में क्या बताया गया है दिलोधन को अरजुन का पीछा कर करते देखकर पांडव सेना ने शत्रों पर और भी जोर से हमला कर दिया दृश्टिम्न ने सोचा कि जैद्रप की रख्षा करने है तू यदि द्रौर भी चले गए तो अनर्थ हो जाएगा इस कारव द्रौर चार को रोके रखने के रादे से उसने द्रौर पर लगातर आक पीछा करते हैं तो अरजुन को द्रौधन के द्वारा जो पीछा किया जा रहा था उनका पीछा करते हुए देखकर द्रौर जो पांडव सेना होती है वह शत्रों पर और भी जर्व से हमला कर देती है को र Extraं ने स्थार कि रख्षा करने के लिए यदि द्रौर चार भी चल जाएंगे तो बहुत ज्यादा अनर्थ हो जाएगा इस वजए से जो द्रिश्ट उम्न होते हैं वो द्रॉंगर चाल को रोखे रखने के इरादे से उनको जैद्रत तक ना पहुंचने देने के इरादे से उन पर आक्रमर करना जारी रखते हैं उन पर हमला करते रहते हैं तो इस चाल के कारण जो कौरब से ना होती है वो तीन हिस्सों में बढ़ जाती है और काफी कमजोर बढ़ जाती है इतने में क्या होता है जो द्रिश्ट उम्न होते हैं वो उचल कर द्रॉंगर चार के जो रख था उस पर बैठ जाते हैं और बिच्छिपत सा होकर द्रॉंगर पर बार करने लगते हैं मतलब पागलों की तरह उन पर हमला करने लगते हैं जो दुरिश्ट दुन होते हैं वो दुरौगाचार पर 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 दुरौगाचा की का बार उसे बीच में ही पुना ना कार देता तो साथी की भी कि अपना जो बार इसको चलाते हैं तो जो चार का बार होता है वो साथी की के बार से कड जाता अगर उट नहीं कड़istas तो घूलाल से काड़ा做 द्रिश्ध तो मॉत हो जाती है रत पे सवार दृष्ट तुमन को बहां से हटा कर ले जाती है तो फिर जो सातिकी होते हैं वो भी काफी ज़्यादा हमला करते हैं क्योंकि वो मामूली बीर नहीं थे काफी ज़्यादा बीर थे वो काफी कुशल युद्धा थे तो पांडब सेना के सबसे चतुर युद्धाओं में उनका इस्थान था जब उसने द्रौराचार को अपनी और जपटते देखा तो भैख खुद भी उनकी और जपटा इस तरह बहुत देल तक द्रौराचार और सातिकी के बीच युद्ध होता रहता है इसी बीच क्या होता है जो धिश्थिर होते हैं उनको पता चलता है कि सातिकी अनपर संकट आया हुआ है तो वो अपने आसपास के बीरों से कहते हैं कुशल योद्धा नरुत्तम और सच्छे बीर साथिकी अचाद्रोंग के बारों से बहुत अधिक प्योडित हो रहे हैं तो चलो हम लोग उधर चल कर उस बीर महारती की साहिता करें तो जो युद्धिश्टिर होते हैं वो साथिकी की रख्षा करने के लिए उनकी साहिता करने के लिए जो और सैनिक होते हैं बीर होते हैं उनसे प्रात्ना करते हैं इसके बाद द्रिश्टुम से बोले दुर्पत कुमार आपको अभी जाकर द्रौगाचार पर हमला करना चाहिए नहीं तो डर है कि कहीं आचार के हातों सात्तिकी का बद ना हो जाए तो वो द्रिश्ट तुम से भी कहते हैं कि दुरुपत कुमार तो मैं अभी जाकर क्या करना चाहिए द्रौगाचार पर आक्रमर करना चाहिए नहीं तो हो सकता है द्रौगाचार जो है वो उसको मार डालें उनके हातों सातिकी का बद हो जाए तो इदिश्टिल को इसी बात का डर था कि कहीं द्रोग अचार के हाथों साथिकी का बद ना हो जाए तो इदिश्टिल ने द्रोग पर हमला करने के लिए जो द्रिश्ट तुमन होते हैं उनके साथ एक बरी से बेज दी तो समय पर कुमक के पहुंच जाने पर भी क्या हुआ बहुत परिश्रम के बाद ही साथिकी को द्रोग के फंदे से छुगाया जा सका तो समय पर जो साहता पहुंची उसके पहुंच जाने के बाद भी काफी परिश्रम के बाद जो सातिकी होते हैं वो द्रॉर के चंगुल से छूट पाते हैं इसी समय क्या होता है श्री क्रिषण के पांच जन्य की दुनी सनाई देती हैं तो इस गरी अरजण की साहता को चले जाओ इतना कहते कहते जो इधिश्टिर होते हैं बहुत ज्यादा अधिर हो जाते हैं तो जो अरजुन होते हैं उनकी साहता के लिए जो इधिश्टिर होते हैं वो कहते हैं अरजुन की साहता करने के लिए सातिकी को कहते हैं तो इधिश्टिर के इस प्रकार आ बहुत अच्छे से जानते हैं तो आपकी जो रक्षा का भार है वो हमारे उपर है तो आपकी जो रक्षा करनी है वो हमको करनी है तो बाहराज बासदेब और अरजन मुझे ये आदेश दे कर गए है कि मैं आपकी रक्षा करूँ मैं उनकी जो बात है उसको कैसे टाल सकता हूँ तो मुझे पर उन्हें भरोसा किया है कि मैं आपकी रक्षा करूँगा तो मैं उनकी बात को नहीं टाल सकता तो मैं नहीं जाओंगा तो आप अरजुन की चिंता ना करें क्योंकि अरजुन को तो कोई जीती नहीं सकता उधर जैसे ही साथ्तिकी उधिश्टिकी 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 उधिश लेकिन जैसी ही वो अर्जुन की तरफ जाते हैं वैसी ही द्रोराचार पांडव सेना पर हमला करना शुरू कर देते हैं पांडव सेना की पंग्तियां कई जगे से तूट जाती है और उन्हें पीछे हटना परता है यह देखकर जो दिश्टिर होते हैं काफी चिंतित हो जाते हैं और कहते हैं भीम मेरा कहा मानो तो तुम भी अर्जुन के पास चले जाओ तो भीम को भी कहते हैं कि तुम भी अर्जुन के पास जाओ और साथिकी तथा अर्जुन का हाल चाल मालूम करो वो किस हाल में है इसके लिए जो कुछ करना जरूरी हो बहे करके बापस आकर मुझे सूच ना दो फिर आना बापस और बताना की महाँ पर क्या हाल चालें तो आकर मुझे इस बात की सूच ना देना मेरा कहना मानकर ही साथिकी अरजुन की साहता को कौरब सेना से युद्ध करता हुआ गया है तो मेरा कहना मानकर जो दिश्टर होते हैं मों कहते हैं कि मेरा कहना मानकर मैंने ही उस से कहा था साथिकी से कि अरजुन की साहता करो तो मेरा कहना मानकरी जो साथी किया अर्जून की साहिता को कौरब सेना से युद्ध करने के लिए गया है यदि तुम उनको कुशल पुरुबक पाओ तो सही नात करना मैं समझ लूँगा कि सब कुशल है तो वो कहते हैं अगर तुम बहाँ जाते हो देखते हो कि यहां सब कुछ सही है तो तुम सहीनाद करना काफ़ी तेर अवाज करना जिससे मैं समझ जाओंगा कि सब कुछ ठीक प्रकार से है तो भीमसें ने इधिस्टिल की बात का प्रतिवाद नहीं किया और भै दुश्टुम से बोला आचार द्रॉग के इरादे से तो आप पर्चित हैं ही किसी ना किसी तरह भाता विधिश्टिल को जीवित प्रकलने का उनका प्राग है तो जो भीमसेन होते हैं वो विधिश्टिल की बात का प्रतिवाद नहीं करते हैं किसी ना किसी तरह भाई उधिश्टिल को जीवित प्रकलने का उनका प्राग है उन्हों ने जो प्रिश्टिल को बरस ऑख सब्सक्राइबंगे तो और राजा की रकषाओ करना ही हमारा क्या होता है प्रितम कर्टब भी होता है तो हमें इदिश्टिर की रख्षा करनी चाहिए जब भैस है मुझे जाने की आग्या दे रहे हैं तो उसका भी पालन करना मेरा धर्म हो जाता है तो जो भी मैं वो कहते हैं कि अगर राजा कोई आग्या देता है तो उसका पालन करना भ के भरोसे पर छोकर जा रहा हूं तो जो भी मैं वो कहते हैं कि escola क्योंकि अपिधिश्ट्रius ने मुझ儿 से का आ में जाने के लिए तो मैं मैं उनकी आग्धिया कैसे टाल सकता हूं इस बजह ऐसे मैं भाई यूधिश्ट्र को आपके भरोसे पर छोकर जा रहा हूं ऐसा वो द्रिश्टुम से कहते हैं तो वो कहते हैं कि आप उनकी भली प्रकार से रक्षा कीजिए क्योंकि ड्रॉलर चार ने भी प्रितिग्या ले रखी है कि वो एधिश्टुर को जीवित पकरेंगे तो वो कोई भी ऐसा मौका नहीं जाने देंगे ताकि जो एधिश्टुर रखो उनके हाथ से निकल जाए तो जो द्रिश्टुम नोते हैं वो कहते हैं तुम किसी प्रकार की चिंता ना करो भीमसेंसे कहते हैं और निश्टु कर जाओ विश्वास रखो कि द्रॉलर मेरा बद किये बिना युदिश्टु को नहीं पकल सकेंगे तो जो द्रिश्टुम नोते हैं वो भीमसेंसे कहते हैं तो तुम निश्टु कर जाओ मुँश पर विश्वास रखो ऐसा नहीं होगा अगर ऐसा होता है तो जो द्रॉलर चारे हैं उनको पहले मेरा बद करना होगा अगर वो आते हैं तो उनको पहले मेरा बद करना होगा उसके बाद ही वो युदिश्ट्र को पकर सकते हैं आचाय द्रॉल के जन्र के बेरी द्रिश्टुम्न के इस परकार विश्यास दिलाने पर भीम जो होते हैं जहां अरजुन जैदरत की सेना से लग रहा था तो जितने भी सेने दल होते हैं उन सब का मुकाबला करते हुए मारता गिराता हुआ जो भीम होता है अंत में उस स्थान पर पहुंच जाता है जहां अरजन जैदरत की सेना के साथ लो रहे थे, उनका मुकाबला कर रहे थे तो अरजुन को सुरचित देखते ही जो भीम सेन होते हैं वो क्या करते हैं सिही नाद करते हैं क्योंकि ऐसा इधिश्टिल ने करने के लिए कहाता है उन्होंने कहाता है कि जब तुम देखो महाँपे सब कुछ ठीपरकार से है तो सिही नाद कर देना तो अरजुन को जब वो देखते हैं कि ठीप प्रकार से हैं तो जो भीम से नोते हैं वो सीही नाद करते हैं भीम का सीही नाद सुनकर श्री कृष्ण और जो अरजुन होते हैं आनंद के मारे उच्छल पड़ते हैं और उन्होंने भी क्या किया जोरों से सहीनाद किया इन सहीनादों को सुनकर जो इडिश्टिर होते हैं वो बहुत जादा प्रिसन हो जाते हैं उनको इस बात का एकीन हो जाता है कि सब कुछ ठीक है तो उनके मन में जो शोक के बादल थे वो हट गए तो जो इडिश्टिर होते इतने अधी प्रिसन होते हैं कि उनके मन में जो दुख था इस बात को लेकर की ही उनको कुछ हो ना जाए अरजुन को तो उनके मन में जो ये दुख था वो समापत हो जाता है जब वो सीहिनात सुनते हैं उन्होंने अरजुन को मन ही मन आशिरवाद दिया वह सोचने लगे करेंगे अपनी जो प्रितिग्या और 모든 ऑब कर लेंगे उन्होंने जो प्रितिग्या लिए जैद्रत का बद करने की उसके मार देंगे और बापस लौट आएंगे तो हो सकता है जैद्रत के बद के बाद दिलोधन संधिक करें मैति कर ले इधर जो इदिश्टिर होते हैं मनीमन शांती इस्थापना की कामना कर रहा है थे उधर मौर्चे पर जहां भीम साति की अर्जुन थे बहाँ क्या हो रहा था गोर संग्राम हो रहा था बहां पर बहुती बेहानक युद्ध हो रहा था थोड़ी ही समय में जिस स्थ और जैदरत का जो युद्ध हो रहा था महाँ पर दिरोधन भी आ जाता है लेकिन कुछी देर में बुरी तरह हार जाता है मैदान छोग का भाग जाता है इस बहांती उस रोज कई मोर्चों पर जो रोज से युद्ध हो रहा था तो इस तरह जो युद्ध था वो कई मोर्चो पर हो रहा था तो द्रोगल ने कहा बेटा द्रोधन तुम्हें हिम्मत नहीं हारनी चाहिए तो जो द्रोगल चाहर होते हैं वो द्रोधन को हिम्मत बनाते हैं वो उससे कहते हैं कि तुम्हें हिम्मत नहीं हारनी चाहिए तुम्हें इस तरह नहीं भागना चाहिए तुम जैद कि आचार के कहने सुनने पर दिर्दन होते हैं कुछ से ना लेकर फिर से युद्ध के मैदान पर चले जाते हैं युद्ध करने के लिए जहां अरजन और जाध रित्मेजरों से युद्ध ना रहा था उनकी मूरती सा दिखाई दे रहा था तो जो भीम सें थे वो काफी उत्ते जित थे काफी उग्र हो रहे थे तो जो कर थे वो जो कुछ कर रहे थे बहुती धैर के साथ और शांत सुआप से कर रहे थे लेकिन जो भीम थे उनको अपना जो अपमान हुआ था वो सेहन नहीं हो रहा था वो काफी उग्रो जाते थे दोनों ही बहुत बगे बीर थे और वो एक दूसरे पर हमला कर रहे थे तो जो भीमसेन होते हैं उनको पिछली सारी बाते याद आती है कि उनका कितना अधिक अपमान हुआ उन्होंने कितने अधिक कश्ट सहे मुसीवते सही ये सारी चीज़े उनको याद आती है जो उसे उसके भाईयों और दुराबदी को पहुचाई गई थी तो जो अपमान उसने सहा जो यातना है सही जो उनके भाईयों को पहुचाई गई यातना है दुराबदी को जो कश्ट सहने पड़े वो सब कुछ उसको याद आता है तो प्राणों का मोह चोड़ कर वो क्या करता है लगने लगता है उस समय भीम से इनका घाओं से भरा हुआ शरीर धदकती हुई आकसा प्रतीत हो रहा था तो जो भीम से इनते कई जगे से उनके शरीर पर जो गाओं लगे हुए थे तो जो भीम से इनते काफी घायल हो गए थे तो उनके शरीर पर जो गाओं से खून रिस रहा था तो उनके घाओं से जो खून रिस रहा था जो शरीर था उनका ऐसा प्रतीत हो रहा था जैसे की धदकती हुई आको कर और भीम के युद्ध में इस बार भीम सेन के रत के गोरे जो थे वो मारे गए तो कर और भीम का जो ये युद्ध हुआ इस युद्ध में भीम सेन के रत के जो गोरे थे वो मारे जाते हैं सार्थी भी कटकर गिल परा जो सार्थी था वो भी कट गया रध जो रध था वो भी तूट फूट गया दनुश भी कट गया भीम ने धाल तलवार ले ले लिए और जान छोक कर क्या किया लगने लगा तो जो भीम थे उनके रध भी तूट गया असारती भी खतम होगया अर जो उनके घोडे थे वो भी मारे गये धनुश पी उनका कट गया तो जो भीम होते हैं जो ढाल तलवार होती हैं उसको ले लेते हैं और फिर युद्ध करने लगते हैं पलक जब अकते ही करल ने उसकी ढाल के भी क्या किया तुकरे टुकरे कर दिये जब ढाल भी नहीं रही तो करल ने भीम को खूब परिशान किया इससे भीम बहुती प्यूरित हुआ उसे असीम किरोधाया तो जो भीम होते हैं उनको बहुत अधिक किरोधाता है गुस्सा आता है भे उचलकर करल के रत पर जाकुदा तो जो भीम होते हैं उचलकर करल का जो रत होता है महाँ पर चले जाते हैं तो करने रत के धज इस्तंब क कि यार लेका भीम सेन की जपट से अपने को बचा लिया तो जो कर होते हैं वो किसी तरह अपने आपको बचाते हैं भीम नीचे जमीन पर कूत परे और बिलच्छर युद्ध करने लगे फिर जो भीम होते हैं वो नीचे जमीन पर आ जाते हैं और बहुत ही अच्छर गोड़े हाती वगैर रखके पहिये थे जो भी हात में आता उसको हात में लेकर करव पर फैकने लगते थे जिससे उसे च्छर भरवी अराम नहीं मिल पाया तो जो कर था वो समल भी नहीं पाता था कि वो कुछ फैक दे थे उसके उपर कि बह अरजुन के अत्रित किसी को युद्ध में नहीं मारें तो उन्होंने कुंति को बचन दिया था कि युद्ध में वो अरजुन के अलावा किसी को नहीं मारें तो उनको ये बचन याद था जो उन्होंने अपनी मा कुंति को दिया था तो जो भीम थे हाला कि उनके हाथ मे अश्ट्रसल कुछ भी नहीं तेनीाते थे लेकिन वो उसको मारना नहीं चाहते थे वो अपना जो बचन था उसको निभाना चाहते थे तो यहीं पे हमारा जो चैप्टर है भू खतम हो गया बच्चों आप इसको अच्छे से समझकर याद कर लीजिए और हमारे चैनल असाई एजूकेशन को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर करना बिलकुल मत भूलिए थैंक यू